जैसल मेर जो भारत की गोल्डन सिटी के नाम से भी परसीद है इस जगह हर प्रेटक के घूमने का सपना होता है इसी जैसल मेर मेर में एक जगह है जो भारत की सबसे खुबसूर्थ जगों में गिनी जाती है उस जगह का नाम है पटूओं की हवेली नमस्कार दोस्तो मेरा ना पटवा कोई सरनेम नहीं होता यह एक उपाधी होती है जो लोगों को दी जाती है गमानचंद जी का पूरा नाम था गमानचंद बावना जैन क्योंकि वो जरी और मोतियों का काम करते थे इसलिए इनको पटवों की उपाधी दी गई और तब से इनका नाम गमानचंद पटवा के नाम से जानते हैं नमबर तीन सैट साल पटवों की हवेली को बनने में लगबग सैट साल लगे जिसमें पटवों की हवेली में पांच हवेलियां देख सकते हैं जिसमें एक हवेली को बनने में लगबग बारा साल लगे और यह हवेलियां तीन पीडियों ने मिलकर बनाई हैं इन हवेलियों क सबसे खास बात ये है कि इन हवेलियों को बनाने में चूना, सिमन्ट और पानी किसी भी चीज का इस्तमाल नहीं हुआ है अब टिकट लेकर चलते हैं उपर की और हवेली में नमबर चार करंसी पटों की हवेली में पटों की करंसी आज तक रखी हुई है जिसमें आपको तांबे और लोहे से बने हुए कोड़ी, टका, बीसी, पाना, ठेला, पईया और दमडी भी आपको मिल जाएगी उसी जगह, उसी जमाने के नोट की करंसी भी आपको देखने को मिल जाएगी उस से मैं एक लाक तका नोट भी चला करता था कहते हैं मारवाडी लोगों की चमडी जाए, दमडी ना जाए नमबर पांच, गुप्त तिजोरी यहाँ पर आपको तीन तरह की तिजोरी देखने को मिल जाएगी पहली दिवारों के अंदर जिसका नाम होता है लोकर बाद में यहरेगिस्तान में बदल गया और पट्वों की हवेली में आपको उस समय का फोसिल पत्थर देखने को मिलेगा जिसे जैसलमेर की लोग पानी में मिला कर पीते हैं इस पत्थर को पानी में सुबह पीने से उनकी काफी बिमारियां जैसे बी-पी, सूगर, डायबिटीज और हर्दे की बिमारियां दूर होती थी और सातवे नमबर पर आता है अती सुन्दर समारक इस हवेली में 365 दिन काम हुए फिर भी एक हवेली को बनने में 12 साल लगे यह है भारत का तीसरा सुन्दर समारक के रूप में आता है पहला नमबर ताज महल जिसका पानी आने के एक सीने पहचाना था दूसरा गड़ों में गड़, चितोड़ गड़, बाकी सब गड़या, रानियों में रानी, पदमनी, बाकी सब पद़या और तीसरा है हमारा पटवा की हवेली नमबर आठ पांच बेटे गुमांचंद बापना जी के पांच बेटे हुए जिनका नाम है बहादुर मल जी बापना, सवाईराम जी बापना, मंगनी राम जी बापना, जोहरावर मल जी बापना और परताब चंद जी बापना जिनमें से बहदुरमल जी बापना 1965 में भारत की आजादी के बाद अपनी हवेली को 65,000 रुपे में बेच कर कोटा चले गए और सवाईरम वह परताब जी बापना ने मिलकर अपनी हवेली बजाज को बेच दी लेकिन जो तीसरे और चोथे नमबर की हवेली उन्होंने अपनी हवेली अभी तक नहीं बेची नमबर नो पालकी पटों की हवेली में आपको पटों के जमाने की पालकी भी मिलेगी जो कि उस से में अमीर होता था वह पालकी में सवारी करता था पालकी की खास बात पुर्सों वाली पालकी पर सेर तथा महिला वाली पालकी पर छतरी के नि की होती है नमबर ग्यारा सीस महल इस सीस महल में जो भी कांच लगाया गया है वहें बैलजियम से मंगाया गया है क्योंकि उस में जैसल मेर में कांच का काम नहीं होता था इसी कांच से पटों की हवेली में तीन काम किये गए जिसमें पहला सुरक्षिया दूसरा काम रोसुनी क के लिए उद्यपुर मिनिस्चियर प्रेंटिंग के लिए और जोद्पुर है अंटिक्स के लिए वैसे ही जसलमेर जरी और मोतियों के लिए परसिद है इसलिए यहां की साड़ी सूट सलवार और लहंगे पूरे भारत में परसिद है नमबर 13 हिसाब किताब कमरा उस से मैं पटवा अपना हिसाब किताब देखते थे नमबर 14 है ताले यहां पर आपको बहुत से ताले देखने को मिल जाते हैं उन सभी तालों का अलग अलग नाम है यहां पर एक बड़ा ताला भी है जो हैस्पेंड वाइफ ताला भी बोलते हैं जो दो चाबियों से खुलता है एक चाबी पती के पास दूसरी चाबी पतनी के पास रहती थी उस जमाने के पटवा बहुत अमीर होते थे तो महिलाएं ज्यादा खर्च करती थी इसलिए पटवा ने ऐसे ताले का निर्मान किया नमबर 15 चांदी का पलंग इस हवेली में आपको चांदी का पलंग भी मिलेगा जो की पूरा का पूरा चांदी का बना हुआ है सुना है कि उस जमाने में इस पर सोने की तारों वाली चादर बिछाई जाती थी इसकी छट पर आपको सागवान वर्शीशम की लकडी की अच्छी कारिगरी भी देखने को मिलेगी नमबर 16 पर मिलेगा आपको पासा पटूं के सोने वाले कक्स में आपको पासा देखने को मिलेगा जो हाथी दाथ से खेला जाता था रात को पती पतनी जब सोने जाते थे तब इसको खेलते थे और दिन बर की ठकान से राहत पाते थे दिन में इसलिए नहीं खेलते थे क्यो महिलाएं कम से कम एक से डिट गंटे में त्यार होती थी ये सबी सोड़ा सिंगार करने पड़ते थे तबी महिलाओं को इतना लंबा टाइम लगता था नमबर अठारा म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट पटू की हवेली में आपको मोरचंग, सहनाई, अलगूजा, डौलक, तंदूरा बहुत से म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट मिल जाएंगे अलग-अलग खुशियों पर अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट बजाते थे जैसे साधी के पर सहनाई, नमबर 19, पगड़ी, उसमें पटूओं की जाती को पहचानने के लिए अलग-अलग पगड़ी का पहनावा था, सिरफ एक ही समय ऐसा था कि वह किसी भी पगड़ी को पहन सकता था, और वो था उसकी साधी का समय, नमबर 20, किचन, पटूओं की हवेली में आपक पहने को मिल जाएंगे, जिनमें वो खाना बनाते थे, और एक ऐशा बरतन भी है, जिसमें वो बारिस का पानी इकठा करते थे, यहां पर गर्मी और सर्दी के लिए अलग-अलग रिसोई भी होती थी, उसमें तामबे के बरतन में खाने का इस्तमाल करते थे, जिनमें उनको पता चल जाता था कि किस खाने में जहर है और कौन सा खाना खराब है, नमबर 21, चिठियां, उसमें 1837 से 1847 तक पोस्ट कार्ड मतलब चिठियों का इस्तमाल चला, उसमें पर औरते बच्चों को बहुत कम पढ़ाती थी, ताकि वो उनकी चिठियां पढ़ने ले, और उन चि 40 से 50 डिग्री तक पहुच आता था, कवीता के दवारा कवी ने क्या कहा है, कि गोडा की जे काठ का, पंड की जे पासान, पत्तर की जे लोहे का, तब देखे जसान, इसका मतलब है कि गोडा होना चाहिए लकडी का, और सरीर होना चाहिए पत्तर का, और तब जाकर जसल में देख सकते हैं तो ये थे कुछ आचरीय तत्थ है हमारी वीडियो कैसे लगी कोमेंट में जुरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें सबस्क्राइब करें बहुत बहुत धन्यवाद